नमस्कार दोस्तों इंडिया स्वाइक्स चानल पर आपका स्वाधत है तो ताइवान में आफिरकार नया प्रेसिडेंट अपनी जगह ले चुका है उसका नाम है विलियम लाई चिंटे जिसने कल प्रेसिडेंट की कुर्शी संबाले अब अगर बात करें विलियम लाई पार्टी से बिलॉंग करता है सेम पार्टी से जिससे जो प्रीडिसेसर साइट वह भी बिलॉंग करती थी अब अगर इन दोनों के विचार देखे जाएं तो जिस तरह से साइट एक लियर नेरेटिव था कि चाइना और ताइवान दो अलग-अलग कंट्रीज हैं उसी प्र गुलाएं और ना ही चाइना के एक पार्ट के रूप में तो इसी के चलते चाइना में और यहां तर्थी टाइवान के जो ऑपोजिशन पार्टी है जो की चाइना बैक उसमें काफी ही यहड़वड़ी मज गई है उसी के चलते बहुत सारे रियक्शन्स आ रहे हैं ताइव को चुना है और उसमें खास करने विल्यम लाइचीन ते को चुना है वे लोग एक अलव नेशन की और देख रहे हैं तब ही टाइवानीज ने इस पार्टिक्लर पार्टी को वोट किया है और हम उन लोगों के इस रिजिजिशन को रिस्पेक्ट करते हैं और उसकी सराना कर कि किसी भी प्रेशर में आये बिना और चाइना जैसे एक ओपरेसिव रिजीम के सामने ताइवान के आम लोग खड़े रहे और उन लोगों बोट कर जो चाइना की रिजीम थी और उन लोगों के सपोर्ट के साथ जो पार्टी जो उपोजिशन में खड़ी थी और रहे हैं और वे लोग यह चाते हैं कि उनको चाइना के साथ ना जोड़ा गए लाइचिंटे ने जो स्पीज दी उसमें उसने यह भी कहा कि समझ लिजे कि अगर चाइना की जो बात है और उनकी वन नेशन की लिए उसको एकसब भी कर लिया तो उससे चाइना रुकने वाला उसके पीछे कई सारे एविडेंसेज हैं जिसे यह माना जा सकता है कि लाइक ही जो आर्ग्यूमेंट है वो अपनी जगा पर एक दम हुई सच है क्योंकि चाइना ने इसी प्रकार से जो उत्तर पुरू का एरिया था साथी में जो तिबट का एरिया था और अन्य कई ऐसे ए इलाका कॉंस्टन्टली बता रहे हैं और उसी प्रकार से अपने मैप्स को रीडिजाइन करते जा रहे हैं तो उसी के चलते लाइन यह सपश्ट कर दिया है कि ताइवान एक अलग आगे चलेंगे ऐसा दिखाई पड़ रहा है तो आने वाले समय में देखना होगा कि किस तर कर यह साथ वो अपने रिलेशन्स ने उसको और भी स्ट्रॉंग करने की कोशिश करेगा और दोनों ही कंट्री में जो डैमोक्रेटिक वैलिज उनके चलुग उन दोनों कंट्री स्ट्रॉंग करना काफी ही आसान हो जाएगा तो इसी प्रकार से इन्टिरेक्ट उसे उन्थन जापान में से भी जापान के जो Chief Cabinet Secretary है उसने भी यह बयान दिया है कि वेरो यह जो पर्टिकुलर आइलेंड है ताइवान का उसकी गवर्मेंट के साथ और भी स्टॉंगर रिलेक्शन्स बनाने की कोशिश करेंगे लेकिन यहां पर एक कैश है और वो कैश यह है कि जब से कु रहा है तो किसी के चलते हैं उन्होंने ताइवान को एक आइलेंड काहा है इस पर्टिकुलर स्टेप्मेंट में और ना की आइलेंड नेशन तो आने वाले समय में देखना होगा कि किस तरह से जापान अपनी स्ट्रेजी बदलता है ताइवान और चाइना के बीज में बैल नेशन की तौर पर देखना चाहता है और उसके उपर कोई भी ऑप्रेसिव रिटीम प्रेशर बना अपने अंदर एनेक्स करने की कोशिश करती है तो हम भारतियों को उसके खिलाब आवाज उठानी चाहिए तो हम अपने माध्यम से यह सपश्ट कर दे कि ताइवान और ला का एक अपना अलग मसला है भारत के साथ भारतियों के साथ तो उसके हम जादा फिवर में नहीं है तो लेट सी हाव एक फ्लोस लेकिन ताइवान के लोगों की इस पर्टिकलिलर बाद का हम समर्पन करते है कि ताइवान चाइना का हिस्टान नहीं है वो एक अलग आइलेंड स्प्राइब चाहिए चिस्टेश करने बढ़ाई चाहिए अगर और कुल एसे डुरणी साहरेघ्रेम और उसा करने से रोकना जाए ़ुटवेकर लायख कर एक करें बेल आइकन नबाना ना भूले तकि आप इस प्रकार की रेगुलर अपडेक्स मिलती रहें मिलेंगे अगले कबर में तब तक करें जैहिन तरहर्मान